हेलो बच्चा लोग, welcome to the channel Eduniti. मेरा नाम मोहित गोयनका है और मैंने IIT Kharagpur से इंजीनियरिंग किया है। Current Electricity में एक कॉन्सेप्ट है which is called point potential method. बहुत से बच्चे इसके बारे में नहीं जानते हैं। अगर आप इस मेथड को जानते हैं और ये मेथड आप अप्लाई करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा सर्किट एनालिसिस वाले जो प्रॉब्लम्स होते हैं आप उसे 30 टू 45 सेकेंड्स में क्रैक कर सकते हैं, स्पेशली जो कि JEE Main या फिर NEET लेवल के प्रॉब्लम्स होते हैं। ठीक है, तो क्विकली हम लोग एक बारी इस कॉन्सेप्ट को देखेंगे, राइट, और उसके बाद कुछ सवाल में इसको अप्लाई करेंगे टू शो कि कितनी जल्दी हम इसको अप्लाई करके सवाल को क्रैक कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये आपके सामने एक सेल है। मान लीजिए कि it is, uh, developing a potential difference of 5 volts. ठीक है, तो PointPotentialMethod के हिसाब से हम लोग इसके किसी भी पॉइंट का पोटेंशियल एक्चुअली कुछ भी मान सकते हैं। मेरी बात को ध्यान से समझिएगा, सुनिएगा। सपोज हम इस पॉइंट का पोटेंशियल 0 बोल देते हैं and it is always preferred कि आप किसी एक पॉइंट का पोटेंशियल 0 मान लिया कीजिए, राइट। अगर हमने इस पॉइंट का पोटेंशियल 0 बोल दिया है तो इसके इस पॉइंट का पोटेंशियल जो है वो 5 वोल्ट हो जाएगा। This is going to be a 5 volt, right. So basic concept ये है कि अगर इस पॉइंट को हमने बोला है let us से ए और इस पॉइंट को हमने बोला है बी, राइट, then battery के अक्रॉस जो ये 5 वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस है that is basically V A minus V B. V A minus V B is your 5 volt. V A minus V B is your 5 volt. So हमारा टारगेट ये होना चाहिए कि V A minus V B 5 होना चाहिए, राइट। अब ये करने के लिए आपको कुछ भी यहाँ पे आप मान सकते हैं। मान लीजिए कि बी का हमने, हमने इस पॉइंट का पोटेंशियल मान लिया है माइनस वन वोल्ट, राइट। तो आप खुद ही सोचिए कि ए पॉइंट का पोटेंशियल फिर हमें क्या बोलना पड़ेगा। ध्यान से सोचिए, ए पॉइंट का पोटेंशियल आपको बोलना पड़ेगा 4 वोल्ट, ताकि 4 माइनस ऑफ माइनस वन आपका फिर से 5 आ जाए, राइट। चलिए और कोई डेटा एक बार इमेजिन कर लीजिए। फॉर एग्जाम्पल let us से हमने इसका पोटेंशियल बोल दिया है 20 वोल्ट, कि इस पॉइंट का पोटेंशियल है 20 वोल्ट, तो ए पॉइंट का पोटेंशियल हो जाएगा आपको 25 volt. The target is potential difference across this battery should be your 5 volt. Now this is very very important और ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। ओके, सपोज आपके पास ये सर्किट है, ठीक है, एक सिंपल सा सर्किट है। मुझे पता है कि आप इसे इजीली सॉल्व कर सकते हो। अगर मैं आपसे पूछूं what is the current through this resistor, आप इसे आसानी से निकाल लोगे, ठीक।
एक बार के लिए let us apply the point potential method, ठीक है। चलिए मान लीजिए कि हमने इस पॉइंट का पोटेंशियल ज़ीरो बोल दिया है। अगर ये पॉइंट का पोटेंशियल ज़ीरो है तो इस पॉइंट का पोटेंशियल हो जाएगा आपको फोर्टी। अगर इस पॉइंट का पोटेंशियल फोर्टी है तो इस पॉइंट का पोटेंशियल भी फोर्टी होगा, क्योंकि यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक में कोई भी रजिस्टर या कोई भी सर्किट एलिमेंट नहीं है, कोई कैपेसिटर नहीं है, कोई रजिस्टर नहीं है, कुछ भी नहीं है। It is a plane wire, तो कोई भी पोटेंशियल ड्रॉप यहाँ पे नहीं आएगा, कोई भी यहाँ पे पोटेंशियल ड्रॉप नहीं आएगा। ये वही बात हो गया कि एक प्लेन हॉरिजॉन्टल सरफेस है और एक पार्टिकल को आपने अगर यहाँ से यहाँ मूव किया है तो इसके पोटेंशियल एनर्जी में कोई डिफरेंस नहीं आएगा, राइट। अगर आप इसे किसी हाइट पे लेके जाते हो या फिर किसी डेप्थ पे लेके जाते हो तभी इसके पोटेंशियल एनर्जी में डिफरेंस आएगा, अदरवाइज कोई डिफरेंस नहीं आएगा। सो यहाँ पे भी बिल्कुल वैसी ही बात है, कोई भी एलिमेंट नहीं आया है तो यहाँ पे पोटेंशियल ड्रॉप नहीं होगा, यहाँ पे फोर्टी है तो यहाँ पे भी फोर्टी होगा। उसी हिसाब से अगर इस पॉइंट का पोटेंशियल ज़ीरो माना था हमने तो इस पॉइंट का पोटेंशियल भी ज़ीरो वोल्ट हो जाएगा, राइट। अब आप ध्यान से देखिए, इस ट्वेंटी ओम के रेजिस्टर के अक्रॉस एक पोटेंशियल फोर्टी है और एक पोटेंशियल ज़ीरो है, राइट। तो current through a resistor, current through a resistor is defined as potential difference across the resistor divided by resistance itself, है कि नहीं। अब पोटेंशियल डिफरेंस कितना हो जाएगा, forty minus zero, current flows from higher to lower potential, इसलिए करंट लेफ्ट से राइट जा रहा है। सो फोर्टी माइनस जीरो अपॉन ट्वेंटी, ये आपको हो गया two ampere, right. I know ये सवाल बेसिकली बहुत सिंपल था, लेकिन हमें यहाँ पे अप्रोच देखना है कि किस तरीके से हम लोग सर्किट में अलग-अलग जगह पॉइंट्स का पोटेंशियल को लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए इसके आगे एक और एग्जाम्पल मैं आपको दिखाता हूँ। ये रहा आपका एग्जाम्पल। आप चाहे तो वीडियो को यहीं पे पॉज करके सवाल को एक बार खुद से अप्लाई कर सकते हैं। हमें जानना है कि इस वाले ब्रांच में करंट कितना है, इस वाले ब्रांच में ये करंट कितना है। This is our target, right. अब देखिए, मान लीजिए कि मैंने इस पॉइंट को ज़ीरो वोल्ट बोल दिया, तो इस पॉइंट का पोटेंशियल भी ज़ीरो होगा, यहाँ से यहाँ कोई एलिमेंट नहीं है। इस पॉइंट का पोटेंशियल भी ज़ीरो वोल्ट होगा। बी वेरी वेरी केयरफुल, अगर ये ज़ीरो है, यहाँ पे थ्री वोल्ट का बैटरी है, यानी कि इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस तीन का होना चाहिए, which means इस पॉइंट का पोटेंशियल तीन हो जाएगा, ताकि थ्री माइनस जीरो थ्री वोल्ट आ जाए, ठीक है। अच्छा, ये ज़ीरो है, ये ज़ीरो है, तो हम कह सकते हैं ना कि इस पॉइंट का पोटेंशियल आपको फाइव हो जाएगा, और ये ज़ीरो है, यहाँ पे दो वोल्ट की बैटरी है, तो यहाँ पे पोटेंशियल टू हो जाएगा, राइट। अब आप ध्यान से देखिए, ये जो तीन ओम का रेजिस्टर है, ये जो तीन ओम का रेजिस्टर है, इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस क्या है, फाइव माइनस टू, और करंट हायर से लोअर पोटेंशियल की तरफ मूव करता है, तो हम यहाँ से I one solve कर सकते हैं, that is five minus two divided by three, और ये आपको आ रहा है वन एम्पियर।
सो ये मेरा करंट आ गया 1 एम्पियर। सिमिलरली यहाँ पे आ जाइए, ये जो 2 ओम का रेजिस्टर है इसके अक्रॉस पोटेंशियल है 5 and 3, so current flows from higher potential to lower potential, और ये करंट कितना हो जाएगा 5 minus 3 divided by 2, which is again 1 ampere, which is again 1 ampere, right. अब ये करंट I कितना है वो निकालना तो कोई मुश्किल बात नहीं है, है कि नहीं। हम इस जंक्शन पे, हम इस जंक्शन पे किरचॉफ्स जंक्शन रूल लगा सकते हैं, तो उसके मुताबिक हम कह सकते हैं sigma I is equal to 0 at the junction, और क्योंकि इस जंक्शन से सारा करंट दूर जाता हुआ है, I can simply write I one plus I two plus I is equal to 0। तो यहाँ से मेरा आई आ जाएगा negative of I one plus I two, negative of I one plus I two. So answer हो गया आपका 1 plus 1, that is your minus two ampere, minus two ampere, ठीक है। तो अगर आपको सवाल में डायग्राम में एरो इसी डायरेक्शन में दिया है और तब भी आपसे कहता है कि आई की वैल्यू बताइए, तो ऑप्शन में एक माइनस टू एम्पियर वाला आंसर होगा, आपको माइनस टू टिक करना है। हालांकि यहाँ पे माइनस साइन ये बताता है कि इसका डायरेक्शन नीचे नहीं होके ऊपर होगा, which is pretty much obvious, लेकिन आंसर में आपको नेगेटिव वाला ही सेलेक्ट करना है क्योंकि डायग्राम में ऑलरेडी डाउनवर्ड एरो मेंशन किया हुआ था, ठीक है। Okay, now let us see, ये देखिए, ये सवाल आपको JEE Main 2017 का है, ठीक है। अगेन अगर आपको PointPotentialMethod आता है तो आप इस सवाल को बड़ी आसानी से क्रैक कर सकते हो within 15 to 30 seconds, within 15 to 30 seconds. Video को यहीं पे पॉज कीजिए, सॉल्व कीजिए और आंसर फिर आके चेक कीजिए, ठीक है। ओके, देखिए यहाँ पे सपोज मैंने इस पॉइंट को 0 बोल दिया, राइट, तो ये वाले पॉइंट का पोटेंशियल कितना हो जाएगा, ध्यान से देखिए, ये वाले पॉइंट का पोटेंशियल हो गया आपको 2। अगर ये 2 है तो ये भी 2 है, अगर ये 2 है, यहाँ पे 2 वोल्ट की बैटरी है, so this becomes your 0, right. अब ध्यान से देखिए, ये 1 ओम के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस तो कुछ है ही नहीं, ये भी 0 वोल्ट है, ये भी 0 वोल्ट है, यानी कि इस 1 ओम के अक्रॉस आपका पोटेंशियल डिफरेंस ही 0 है, तो इसके अक्रॉस कोई करंट होगा ही नहीं, इसके अक्रॉस करंट 0 है। सिमिलरली आप सबके लिए चेक कर सकते हैं, हालांकि हमसे ईच के लिए पूछा गया था the current in each resistance is what, right. इसका मतलब है कि तीनों में एक ही करंट रहा होगा। अगर एक में आपने शो कर दिया है 0 है तो आंसर चुपचाप 0 टिक करके आप आगे मूव कर सकते थे, बट स्टिल हम लोग यहाँ पे सबके अक्रॉस एक बारी चेक कर लेते हैं। अगर ये 0 है तो ये क्या लिखेंगे, सोचिए, ये प्लस टू नहीं होगा, this is going to be minus two, क्योंकि यहाँ पे बैटरी का पोलैरिटी को देखिए, राइट, ये 2 वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस है, यानी कि 0 माइनस ऑफ माइनस टू, तब आपको प्लस टू आएगा, ठीक है। सिमिलरली यहाँ 0 है तो ये भी माइनस टू है, तो दिख रहा है ना इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस फिर से 0 हो गया, ये भी माइनस टू, ये भी माइनस टू है। सिमिलरली ये हो जाएगा आपको माइनस फोर और ये वाला भी माइनस फोर, फिर से पोटेंशियल डिफरेंस 0, तो सारे ब्रांच में यहाँ पे जो करंट है वो 0 है।
है कि नहीं? एक बहुत ही अच्छा अप्रोच, एक बहुत ही अच्छा मेथड अगर आता है तो आपका सवाल आसानी से हैंडल हो जाएगा। ठीक है, ये सवाल देखिए, in the circuit shown current through 25 volt cell is how much. इस वाले सेल से करंट कितना फ्लो कर रहा है। अगेन ये एक ऐसा सवाल है जो कि आपसे चीख चीख के चिल्ला चिल्ला के कह रहा है कि पोटें-, अ, PointPotentialMethod लगाओ। अगर वो मेथड लगा दोगे तो ये सवाल आसानी से आपका क्रैक हो जाएगा। अब ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए, सपोज मैंने इसको बोला ज़ीरो, ठीक है। देखिए अब आपका मर्जी है, आप ज़ीरो नीचे लेना चाहते हो कि कहाँ लेना चाहते हो, ठीक है। इस वक्त सेल के अक्रॉस ही मैं कोशिश करता हूं कि अपना ज़ीरो रखूं, ठीक है। यहाँ पे डायरेक्टली आपको सेल दिख नहीं रहा है, दैट्स वाई, ठीक है। चलिए ये ज़ीरो रखा है मैंने, तो ये वाला भी ज़ीरो हो जाएगा, ये वाला भी ज़ीरो। क्यों? क्योंकि यहाँ से लेके यहाँ तक कोई एलिमेंट नहीं था, यहाँ से लेके यहाँ तक कोई एलिमेंट नहीं है, तो ये सारे पॉइंट ज़ीरो पोटेंशियल पे है, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, अच्छा ये ज़ीरो है तो ये वाला हो जाएगा आपको माइनस ट्वेंटी फाइव, तो ये वाला भी minus twenty five, this is also minus twenty five, minus twenty five and minus twenty five. ये ज़ीरो है तो ये वाला आपको हो जाएगा माइनस टेन, ये ज़ीरो है तो ये हो जाएगा आपको plus five, this is minus twenty, this is your plus thirty. अब आपके पास सारे रजिस्टर के अक्रॉस पोटेंशियल्स है, तो आप पोटेंशियल डिफरेंस निकाल के करंट निकाल सकते हो। ये पाँच ओम के अक्रॉस देखिए अगर आप, तो माइनस टेन बड़ा है माइनस ट्वेंटी फाइव से, तो करंट हायर से लोअर पोटेंशियल की तरफ फ्लो करता है, तो करंट का डायरेक्शन तो ये हो गया। और करंट कितना होगा, माइनस, ध्यान से देखिए, minus ten minus twenty five divided by five ohm, ये आपको करंट हो जाएगा। तो ये आपको कितना हो गया, पंद्रह अपॉन पाँच, which is three ampere. Similarly यहाँ देखिए, अगेन पाँच आपको हायर पोटेंशियल है, minus twenty five lower potential है, तो five minus of minus twenty five which is thirty, thirty upon ten is your three ampere. यहाँ पे देखिए माइनस ट्वेंटी हायर पोटेंशियल है, माइनस ट्वेंटी लोअर पोटेंशियल है, so minus twenty minus minus twenty five, तो प्लस फाइव वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस है इसके अक्रॉस, सो फाइव अपॉन फाइव करोगे तो ये आ जाएगा आपका वन एम्पियर। ये आपको कितना हो जाएगा, सॉल्व कीजिए, ये आपको आ जाएगा पाँच ampere, right. Now we are so lucky, ये सारा करंट आपको इस तरीके से एड अप हो जाएगा और यहाँ पे आपके पास टोटल करंट आ जाएगा five plus one six, six plus six twelve ampere, और यही ट्वेल्व एम्पियर आपका इस ट्वेंटी फाइव वोल्ट के बैटरी से क्रॉस कर रहा होगा। देखा ना आपने कितनी आसानी से हम सवाल को हैंडल कर सकते हैं, ठीक। So that was the magic of knowing this method of point potential. और अगर आपको ये मेथड, uh, अप्रोच अच्छा लगा है, अगर आपको ये नहीं पता था तो do mention it in the comment box. अगर आपने कुछ सीखा है इस वीडियो से तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, और हम लोग ऐसे ही वीडियोस में मिलते रहेंगे। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।